भाई और बहनों, देश में स्वास्त सेवाओं को सहज और सूलग बनाने का जो अभियान आज पूरे देश में शुरूआ है, ये छे साथ साल से चल रही सत्त प्रक्रिया का एक हिस्सा है. बीते बर्षों में भारत ने देश में आरोगे से जुड़ी दसकों की सोच और एप्रोच में बढ़्लाव किया है. अब भारत में एक ऐसे हिल्थ मोडल पर काम जारी है, जो होलिस्टिक हो, समावेशिक हो. एक ऐसा मोडल जिसमें बीमारियों से बचाव पर बल हो, यानि प्रिवेंटिव हेल्थ केर, बीमारी की स्थिति में इलाज चुलब हो, सस्ता हो और सब की पहुँच में हो. योग और आयुरुवेश जैसी आयुश की हमारी परमपारिक चिक्सा पद्धदी पर बल हो, ऐसे सभी प्रोग्रेम गरीब और मद्यमबर को बीमारी के कुचक्र से बचाने के लिए शुरू किये गए. देश में हेल्थ इन्फरा के विकास और बहतर इलाज की सुविदाएं, देश के कोने कोने तक पहुँचाने के लिए नई स्वास्थ नीती हेल्थ पालिसी स्वास्थ नीती बनाई गई. आज देश में इन्फर जैसे बहुत बड़े और आधुनित स्वास्थ संसानों का नेटवर्ग भी तैयार किया जा रहा है। हर तीन लोगसवां छित्र के बीच एक मेडिकल कॉलेज का निर्मान भी प्रगती पड़ है। साथियों, भारत में स्वास्थ सुविधाओं को बहतर बनाने के लिए बहुत जरूरी हैं कि गाउं में जो चिकित सा सुविधाओं मिलती हैं, उनमें सुधार हो। आज देश में गाउं और घर के निकट ही प्राइमरी हेल्थ केर से जुड़े नेटवर्क को हेल्थ और वेलनेस सेंटर में उससे ससक्त किया जा रहा है। अभी तक ऐसे लगबग असी हजार सेंटर्स चालू हो चुके हैं। ये सेंटर्स रूटिन चेक अप और टिका करन से लेकर गंबीर बिमारियों की सुरुवाती जाच और अनेट प्रकार के टेस्ट की सुविधाओं से लेश हैं। कोशिश ये हैं कि इन सेंटर्स के माध्यम से जागरुकता भड़े और समय रहते गंबीर बिमारियों का पता चल सकते हैं।